दोस्तों नमस्कार, मैं हूं amit patidar. चुनाव की गर्मी कहीं ना कहीं खत्म हो चुकी है, लेकिन अभी जो माहौल गरमाया है वो एग्जिट पोल्स के कारण गरमाया है। हर टीवी चैनल अपने अपने नज़रिए से एग्जिट पोल को देख रहा है और दिखा रहा है। जनता भी बड़ी उत्सुक है, तेईस तारीख सामने है, नतीजे सामने आ जाएंगे। आज हमने एक अलग तरीके तरीके की कोशिश करी है उन एग्जिट पोल्स की समीक्षा करने की। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर बसंत soni, जो समय समय पर अपनी भविष्यवाणियों को लेके प्रदेश में और देश में चर्चित रहते हैं। और साथ में आज जो हमारा मुख्य मुद्दा या मेन विषय है इस चीज़ का, ये विषय है कि राशियों के अनुसार अब हम ये देखें कि ऊंट किस करवट बैठेगा और सत्ता किसके हाथ लगेगी। मैं नमस्कार करता हूं और स्वागत करता हूं डॉक्टर soni आपका। नमस्कार।
धन्यवाद।
आज हम बड़ी ही अलग तरीके से विवेचना कर रहे हैं और एक बड़ी ही अलग तरीके से हम इस चीज़ को स्टडी करने की कोशिश कर रहे हैं कि राशियों के अनुसार ऊंट किस करवट बैठना है और सत्ता किसके हाथ में आनी है। सर ये बताएं कि आपका ये जो एस्ट्रोलॉजी है या ज्योतिष है, ये क्या कह रहा है?
ज्योतिष शास्त्र एक प्रामाणिक विज्ञान है और वर्तमान राजनीति को देखते हैं तो देश का शीर्ष नेता जो है वर्तमान में प्रधानमंत्री के रूप में नरेंद्र मोदी जी हैं। सबसे पहले अपने को उनकी कुंडली पे चर्चा करना चाहिए।
नहीं, उनकी कुंडली पे तो चर्चा करेंगे, लेकिन जैसे कि अभी सारे टीवी चैनल्स में हम देख रहे हैं, आप भी देख रहे हैं, लगातार आप भी नज़र बना के रखे हैं कि हर टीवी चैनल का जो एक सर्वे हुआ है वो लाखों लोगों से बात करने के बाद उन्होंने इसको इंटरसेप्ट किया है।
हम्म
उन्होंने इस बात का निष्कर्ष निकाला है कि कौन सी पार्टी कितने वोट या कौन सी पार्टी कितनी सीटें लेके जाएगी। आप कहाँ तक सहमत हैं इन सारे सर्वे से, या ज्योतिषीय गणना के अनुसार क्या ये सर्वे सटीक है?
ज्योतिष गणना के हिसाब से अपन देखते हैं तो अभी तक जितने भी एग्जिट पोल के आंकड़े दिए जा रहे हैं उससे मैं सहमत नहीं हूँ, क्योंकि हर दिन हर पार्टी का और हर नेता का अच्छा नहीं हो सकता। एग्जिट पोल जिस समय वोटिंग डलती है उस समय उस व्यक्ति का चंद्रमा किस राशि में है उसके आधार पर मतदाता वोट डालता है। आपने देखा होगा कई बार अपन चर्चा करते हैं, कल तक तो इसका माहौल था, एक दिन में बदल गया। ऐसा नहीं होता है। जिस दिन प्रत्याशी का एवं प्रत्याशी के प्रमुख नेता का चंद्रमा लाभ स्थान पर होता है जब व्यक्ति को लाभ मिलता है, और शत्रु स्थान पर यदि चंद्रमा रहता है तो जमा जमा खेल एक दिन पहले बिगड़ जाता है। इसलिए एग्जिट पोल जो बने हैं वो उन्होंने मात्र कुछ लोगों से तय करके और वोट डालने के पहले तय कर लिए हैं, उससे मैं सहमत नहीं हूँ। ज्योतिष शास्त्र इस चीज़ को नहीं मानता।
आपका ज्योतिष शास्त्र क्या कहता है कि किस पार्टी की और इशारा कर रहा है कि सत्ता के करीब पहुंच रही है या सत्ता पे काबिज हो रही है?
अब ज्योतिष शास्त्र की अपन बात करें तो देश में दो प्रमुख पार्टियां हैं, भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी। इन दोनों के अंदर की कुंडली पे अपन रिसर्च करेंगे और उसके अंदर अपन देखेंगे तो अभी नरेंद्र मोदी को अपन की कुंडली को अपन देखते हैं तो नरेंद्र मोदी की कुंडली वृश्चिक लग्न की पत्रिका बनी हुई है। लग्न में चंद्रमा के साथ में मंगल है और चंद्रमा की ही महादशा उनकी चल रही है। अब मोदी जी के कुंडली के साथ साथ में अपने को भारतीय जनता पार्टी की कुंडली का भी रिसर्च करना पड़ेगा। अब भारतीय जनता पार्टी की कुंडली को अपन देखते हैं तो मिथुन लग्न की पत्रिका बन रही है और उसमें भी चंद्रमा की महादशा चल रही है। अब जिस दिन जनता का रिजल्ट आएगा वो तारीख आती है तेईस तेईस तारीख को भारतीय जनता पार्टी का एवं मोदी जी का चंद्रमा क्या कहता है, इस पर ज्योतिष शास्त्र का गणित निकलता है। अब मई के महीने में तेईस तारीख के दिन मोदी जी की कुंडली के अंदर चंद्रमा ग्यारहवें स्थान पर आ रहा है, जो उनके लिए बहुत शुभ है, उनका मान सम्मान बढ़ाएगा। इस कारण से मोदी जी की वजह से देश में काफ़ी वोट मोदी जी की वजह से प्रत्याशियों को नहीं देखते हुए मोदी जी की वजह से पार्टी में डले हैं। अब चूंकि मंगल बुध का प्रत्यंतर भी चल रहा है तो उनके दुश्मन लोग यानी कि उनको नहीं चाहने वाले लोगों का जो कांग्रेसी वोट थे वो भी उन्होंने भी मोदी जी की तरफ आकर्षित होकर उनको वोट डाला है, क्योंकि इसके पूर्व में भी ऐसा हुआ था।
विपक्षी पार्टियों की बात करें,
तो इतना बहुमत सिर्फ भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा के लोगों से इतने वोट नहीं मिल सकते, ऐसा ये ज्योतिषी गणित कहता है।
मतलब आप कहीं ना कहीं इस बात की ओर इंगित कर रहे हैं कि आने वाले प्रधानमंत्री के रूप में हम नरेंद्र मोदी को ही देख रहे हैं।
हाँ बिल्कुल, ज्योतिष गणित तो ऐसा कह रहा है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की का चंद्रमा भी उस दिन नौवें स्थान पे बैठा हुआ है, जो कि पार्टी के लिए लाभदायक है। और मोदी जी की कुंडली और भारतीय जनता पार्टी की कुंडली, दोनों की कुंडली बहुत अच्छे स्थान पर, चंद्रमा उनको बहुत सपोर्ट कर रहा है और चंद्रमा का महीना चल भी रहा है। और चंद्रमा को देख के इस देश के तीस परसेंट लोग पूरी तरीके से रमजान के महीने में अपना पूजा पाठ उनकी अपने धर्म के अनुसार कर रहे हैं। और इस महीने में चंद्रमा का महत्व ज़्यादा रहता है, तो चंद्रमा कहीं ना कहीं, और चंद्रमा की महादशा भारतीय जनता पार्टी की भी चल रही है और मोदी जी की भी चल रही है और चंद्रमा का महीना भी चल रहा है, तो ये तीनों चीज़ मोदी जी को बहुत सपोर्ट कर रही है।
अच्छा, सीटों का गणित अगर देखें, चलिए ये तो मोदी जी को सपोर्ट करने की बात है। अभी जो अलग अलग चैनल सीटों का गणित बता रहे हैं, जो दो सौ उनसठ से लगा के तीन सौ तीस तक जा रहा है, आप इस पे क्या कहेंगे?
हम्म
कितनी सीटें भाजपा अपने दम पे अकेले लेके आएगी एन डी ए के अलावा?
एन डी ए के अलावा ज्योतिष गणित को अपन अलग अलग नक्षत्रों के हिसाब से अब पूरे देश में अलग अलग राज्यों पे जब वोटिंग डली है, उस नक्षत्रों के हिसाब से प्लस माइनस दोनों का अपन गणित लगा के देखते हैं तो दो सौ उनसठ सीटों का गणित ज्योतिषी गणित बनता है
भाजपा का अकेले।
भाजपा का अकेले का।
अच्छा, और एन डी ए के साथ उनके साथ जो दूसरी पार्टियां भी है जो कि एन डी ए का एक पूरा कुनबा बनाती है, तो उस कुनबे में टोटल कितनी सीटें आ जाएगी?
हाँ, और कुनबा मिलाकर ये तीन सौ के पार हो जाने का तीन सौ बारह, दस से बारह का योग बन रहा है, बारह के बीच।
तीन सौ दस से तीन सौ बारह। ठीक है, अगर विपक्षी पार्टियों को हम देखें, दूसरी पार्टियों को, तो क्या कारण रहे हैं कि ये इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे पाई है आपके अनुसार?
हम्म अब उसके पीछे मेन कारण ये रहा है कि अपन सबसे पहले कांग्रेस पार्टी का गणित और कांग्रेस पार्टी का जो प्रमुख व्यक्ति है राहुल गांधी, उसकी कुंडली पे चर्चा करना पड़ेगी।
जी
अब राहुल गांधी की कुंडली को अपन देखते हैं तो मिथुन लग्न की पत्रिका है, इनकी कुंडली में चंद्रमा आठ छठे स्थान पे शत्रु के स्थान पे बैठा हुआ है, तो ये महीना ऑलरेडी राहुल गांधी के लिए अच्छा नहीं था। दूसरा, सूर्य के साथ में मंगल लग्न में बैठता है, सूर्य भी गर्म और मंगल भी गर्म, तो राहुल गांधी को कांग्रेस पार्टी का कोई भी वरिष्ठ नेता कभी भी पसंद नहीं करेगा और राहुल गांधी अपनी पार्टी के लिए कभी भी लाभदायक नहीं है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी की कुंडली के अंदर चंद्रमा के साथ शनि पांचवें स्थान पर बैठा हुआ है और सूर्य के साथ बुध बारहवें स्थान पर बैठा हुआ है। अब इस धनु लग्न की कुंडली की वजह से राहुल गांधी कांग्रेस पार्टी के लिए लाभदायक नहीं है। राहुल गांधी की जगह किसी वरिष्ठ नेता को, चाहे वो राजा साहब दिग्गी राजा को बिठाते तो शायद देश की राजनीति के अंदर बहुत बड़ा परिवर्तन आ जाता, ऐसी भविष्यवाणी मैं पहले कर चुका हूँ। अब राजा साहब यदि को प्रमोट कांग्रेस पार्टी करती तो शायद देश में मोदी जी को बहुत अच्छी स्थिति में टक्कर देने की स्थिति में कांग्रेस पार्टी रहती।
दिग्विजय सिंह के बारे में भी डॉक्टर बसंत soni ने पहले भविष्यवाणी करी थी, मैं उसी पे वापस आना चाहूँगा। अच्छी चीज़ याद दिला दी डॉक्टर साहब आपने। आपने उनके बारे में भविष्यवाणी करी थी, वो तो अपनी जगह थी। अभी वो भोपाल से साध्वी प्रज्ञा के सामने चुनाव लड़ रहे हैं।
हम्म
भाजपा से साध्वी प्रज्ञा है और कांग्रेस से दिग्विजय सिंह। अगर हम सारी सीटों को छोड़ दें और केवल हम भोपाल वाली सीट की बात करें तो क्या लगता है आपको?
भोपाल सीट पर राजा साहब सम्मानजनक वोट लाएंगे और उनकी स्थिति खराब नहीं है ऐसा।
ये थोड़ा सा डिप्लोमेटिक जवाब हो गया। मैं आपसे स्पष्ट राय जानना चाहूँगा कि स्पष्ट अगर राय हो तो दिग्विजय सिंह और अगर साध्वी प्रज्ञा ठाकुर की बात करें तो कौन सांसद बन सकता है?
हाँ। हाँ।
क्योंकि अभी जितने भी उत्तर हैं सब भविष्य के गर्भ में कहीं ना कहीं छुपे हुए हैं, ई वी एम में कैद हैं।
हाँ।
तेईस तारीख को ही हमें पता चलेगा।
हम्म
आज क्योंकि तेईस तारीख अभी दूर है और हम जानना आपसे स्पष्ट चाहें अगर कि दोनों में से कौन सा नेता वहां सांसद बनेगा तो आप क्या कहेंगे?
वोटिंग वाला दिन वही जो मैंने कहा था, चंद्रमा की स्थिति दिग्विजय सिंह जी के पक्ष में नहीं थी, लेकिन तेईस तारीख की जो मतदान मतगणना वाले दिन आ रहा है वो प्रज्ञा ठाकुर मैडम का, साध्वी जी का थोड़ा सा अच्छा आ रहा है, नौवें स्थान पर उनका चंद्रमा आ रहा है, इसलिए राजा साहब को चंद्रमा सपोर्ट नहीं कर रहा है, इसलिए साध्वी जी का थोड़ा सा बाहरी नजर आ रहा है।
जी हम्म पलड़ा भारी दिख रहा है। ठीक है। अब एक दूसरा प्रश्न मेरे दिमाग में बार बार कौंध रहा है कि वोटिंग थी उन्नीस तारीख को सातवें चरण की, लोग मतदान के लिए उत्सुक थे और मेरे ख्याल से तकरीबन तकरीबन बहुत सारी जगह, उनसाठ जगहों पे मतदान था।
हाँ। हम्म
हमारे प्रधानमंत्री जी इस ऊहापोह से दूर केदारनाथ की शरण में ध्यानस्थ अवस्था में वहां चले गए। क्या लगता है आपको केदारनाथ यात्रा का?
उनके ग्रह नक्षत्र पंद्रह तारीख से ही चेंज हुए थे और इनका प्रोग्राम उन्होंने लगभग पचास दिन पूर्व तय कर लिया था और जब भी उनके ग्रह नक्षत्र उनके पक्ष में नहीं होते हैं उसके पूर्व में ही वो केदारनाथ जाकर या अन्य साधना स्थल पर जाकर ईश्वर से आराधना करके अपने पक्ष में उसका जो भी पूजा पाठ रहती है, उनकी गुप्त विद्याएं जो उनके पास है, वो
ईश्वर से आराधना करते हैं। हाँ, मतलब हर आदमी का पूजा पाठ करने का अपना तरीका है।
अपना अपना अधिकार भी और वो अपने तरीके से करते हैं और वो वहाँ पर जाके उन्होंने रात भर किया है, उसका लाभ भी उनको मिलेगा।
जी।
तो अब हम इस नतीजे पर पहुँचे हैं। अगर इस चर्चा को देखें तो डॉक्टर soni के अनुसार जो इनका अपना मत है कि ज्योतिषीय गणना की अगर इन्होंने स्टडी करी या ज्योतिषी गणना के अनुसार इन्होंने बताया, तो डॉक्टर soni ने अभी हमें बताया है कि भाजपा फिर से एक बार हमें नरेंद्र मोदी के रूप में प्रधानमंत्री देने जा रही है। ठीक है डॉक्टर साहब, अब इसमें थोड़ा सा विश्लेषण हमें ये करना पड़ेगा कि सीटें कितनी आएगी।
बिल्कुल सही बात है।
टीवी पे आ रहे सर्वेक्षणों से या टीवी पे आ रहे एग्जिट पोल की बात अगर मैं करूं तो टीवी पे आ रहे एग्जिट पोल से अलग हटते हुए इनका जो मत है वो ये मत है कि दो सौ कितना आपने उनसाठ का, भाजपा केवल दो सौ उनसाठ सीटों पे आएगी और साथ ही साथ अगर एन डी ए के कुनबे को पूरा जोड़ लिया जाए तो ये बहुमत से अधिक हो जाएगा, जैसे तीन सौ दस।
तीन दो सौ उनसाठ।
तो मैं अब सभी साथियों से ये कहना चाहूँगा कि भविष्य के गर्भ में और ई वी एम पेटी में सारे चुनाव परिणाम कैद हैं। अब इंतज़ार करें तेईस तारीख तक। तेईस तारीख शाम को जब हम एक बार पुनः मिलेंगे, डॉक्टर soni से पुनः चर्चा करेंगे, तो देखेंगे कि ये जो आंकड़े डॉक्टर soni ने अपने मतानुसार हमें दिए हैं ये कहाँ तक सटीक बैठते हैं। वैसे अभी तक इनके दिए गए बहुत सारे आंकड़े सटीक ही साबित हुए हैं। तो एक बार मैं पुनः इन्हें इनवाइट करना चाहूँगा अपने स्टूडियो में तेईस तारीख को शाम में, जब हम विश्लेषण करेंगे इनके आंकड़ों का एक्चुअल आंकड़ों के साथ। धन्यवाद।